लॉयड मिरर। तो लॉयड मिरर जो है वो रिफ्लेक्शन से दो कोहेरेंट सोर्सेज जनरेट हुए, दो कोहेरेंट सोर्स जनरेट हुए थे ड्यू टू रिफ्लेक्शन। तो वो कंपैरिजन करके हम लिख लेते हैं यहाँ पे। ये स्क्रीन, तो जो भी होगा ये डायमेंशंस गिवन रहेंगे उसी के हिसाब से ही होगा। तो ये सोर्स इस लाइन पे है, यहाँ पे सोर्स है ये S1 और ये L distance पे है, ये डिस्टेंस लिया था A और यहाँ से स्क्रीन के डिस्टेंस है B। तो एक जो रे है वो डायरेक्ट, दूसरी रे जो है वो रिफ्लेक्टेड। तो रिफ्लेक्शन की वजह से पाई का फेज चेंज होगा, रिफ्लेक्टेड रे में पाई का फेज चेंज, ट्रांसमिटेड में जीरो। तो ये जीरो जीरो ये है यहाँ पे रिफ्लेक्शन की वजह से हो गया पाई का चेंज। तो ये हो जाएगा यहाँ से इसका इमेज, इमेज हो गया ये S2, ये हुआ L। तो YDSE से अगर कंपेयर करेंगे तो सोर्स जो था, कंडीशन फॉर मैक्सिमा मिनिमा, ये सब कुछ लिखना है। तो small d small d is equal to two L, capital D capital D is equal to A plus B. Angular position किसी भी पॉइंट का, यहाँ से लैम्डा तो लैम्डा है, बीटा बीटा लिखना होगा तो beta is equal to lambda D by D, beta is equal to lambda D by D. Location of maxima, location of maxima मतलब डी साइन थीटा, ये देखा था कंडीशन रिवर्स हो जाएगी। तो D sine theta is equal to D tan theta, तो ये हो जाएगा D Y by D is equal to two n minus one lambda by two, two n minus one lambda by two.
Two n minus
तो ये हो जाएगी location of maxima, location of maxima. तो वाई डी एस सी से ये रिवर्स है, और ये है D Y D is equal to N lambda, ये हो जाएगी क्या, लोकेशन ऑफ मिनिमा।
Location of minima, location of minima. तो ये दोनों वाई डी एस सी से डिफरेंट है, डी साइन थीटा और ये, ये रिवर्स हो गई है, बाकी सब कुछ सेम है। कितने number of maximum minima form होंगे, तो यहाँ पे ये पता है कि टोटल स्क्रीन पे तो फॉर्म होगा नहीं, टोटल स्क्रीन पे फॉर्म होगा नहीं, किसी रीजन तक ही होगा। तो वो रीजन की लोकेशन यहाँ से डायमेंशन वाइज गिवन रहेगा कि ये 2 सेंटीमीटर 10 centimetre पे है, तो फील्ड ऑफ व्यू यहाँ से निकाल लेंगे एक्सट्रीम ज्योमेट्री से, यहाँ से ज्योमेट्री से निकालेंगे।
Field of view.
और number of maxima minima, number of fringes अगर फाइंड करना है तो जो भी लेंथ यहाँ पे आएगी रिफ्लेक्शन से, यहाँ से जो भी रिफ्लेक्ट होके जिस भी पोर्शन तक होगा, ये मान लो ऐसे आया, तो दिस लेंथ इसको हम बोल देते हैं एल। तो number of fringe, fringe is equal to N is equal to L divided by beta. एक फ्रिंज विड्थ कितनी है, टोटल कितने लेंथ में हमें ऑब्जर्व होगा, डिवाइडेड बाई बीटा, उतने नंबर ऑफ फ्रिंज हमें इसमें मिलेंगे। ठीक है, तो इतना डिस्कशन हुआ था लास्ट क्लास में।
Yes sir.
हम्म, हम्म। बाकी जनता जो है अभी आ गई है, टाइम पे आने वाले लोग आ गए हो, ठीक। तो <clears throat> नेक्स्ट है दूसरे टाइप का कोहेरेंट सोर्स, वो है Fresnel, Fresnel biprism, Fresnel biprism setup. Fresnel ने बाई प्रिज्म यूज किया, बाई प्रिज्म मतलब दो प्रिज्म, और दो प्रिज्म यूज करके रिफ्रैक्शन से इन्होंने सेम कोहेरेंट सोर्सेज जनरेट किए। जैसे फॉर एग्जांपल ऐसा ही सेटअप था, दो प्रिज्म, स्मॉल एंगल प्रिज्म, तो ये डायग्राम ऐसे भी हो सकता है, दो प्रिज्म ऐसे, स्मॉल एंगल प्रिज्म कई जगह ऐसे भी होता है, ऐसे कई जगह ऐसे भी गिवन होता है, ऐसे, ये दोनों हो सकता है।
सर अभी जो बोले सुना नहीं।
तो हाँ, फ्रेस्नेल बाई प्रिज्म मतलब इन्होंने क्या किया कि दो प्रिज्म एक साथ यूज किए, दो प्रिज्म, दो स्मॉल एंगल प्रिज्म। हाँ हाँ ठीक है, रिपीट करता हूँ। Small angle prism, small angle prism है, स्मॉल एंगल प्रिज्म दो कंबाइंड हुए ऐसे, ये और ये, ये दो स्मॉल एंगल प्रिज्म है, बाई प्रिज्म, ये दो छोटे छोटे प्रिज्म है। दोनों प्रिज्म के ये हैं एंगल ऑफ प्रिज्म ए और ए, तो ये जो सेटअप है, ये सेटअप ऐसा नहीं कि दो प्रिज्म एक साथ पेस्टेड होते हैं, ये एक ही ग्लास पीस से बना हुआ रहेगा। बट इसको क्या है, इसको हम दो प्रिज्म की तरह से ट्रीट करते हैं। तो दो प्रिज्म में ये डायरेक्ट ऐसे प्रिज्म भी हो सकता है और प्रिज्म कई बार ऐसा भी ड्रॉ किया हुआ होता है कि एक फेस जो है ये पैरेलल है और यहाँ से ये दो ऐसे कर दिया। तो ये भी क्या होगा, इनको हम मान सकते हैं कि ये दो छोटे प्रिज्म एक साथ कंबाइंड है, इसलिए इसका नाम है फ्रेस्नेल ने किया था तो ऑब्वियसली उसका नाम तो रहेगा ही। और बाई प्रिज्म मतलब दो प्रिज्म है इसमें, छोटे स्मॉल एंगल के प्रिज्म है, एंगल बहुत स्मॉल होते हैं, दो चार डिग्री के आसपास होते हैं। तो इसमें यहाँ पे एक सोर्स प्लेस्ड है और ये सोर्स मान लिया यहाँ से इस प्रिज्म के सेटअप से ए डिस्टेंस पे है, प्रिज्म के सेटअप से ए डिस्टेंस पे है, नैरो प्रिज्म है तो इसकी जो है लोकेशन ये हो जाएगी, ये हो जाएगी। तो पहला जो सोर्स है, हमने image formation due to prism देखा था, थिन प्रिज्म। थिन प्रिज्म अगर कोई है तो थिन प्रिज्म से अगर कोई ऑब्जेक्ट होगा तो यहाँ से जो भी रेज जाएंगे उन रेज को क्या कर देगा, ये बेंड कर देगा। कितना, डेल्टा से, डेल्टा कितना होगा, delta is equal to A into
A mu minus one.
A into mu minus one.
minus one. तो अब सारे रेज जो है सेम ही डेविएट होंगे, तो हम बिल्कुल क्लोज पैराक्सियल रेज टाइप का लेंगे, अगर प्रिंसिपल एक्सिस के क्लोज ही लेंगे तो ये इमेज यहाँ पे होगा, S का एक इमेज होगा S1, ठीक है।
Mu minus one.
एक प्रिज्म जो है एक इमेज बनाएगा, जैसे हमने लिया था कि अगर थिन प्रिज्म ऑब्जेक्ट में है तो एक्चुअल में क्या होगा, अगर वो प्रिंसिपल एक्सिस पे लोकेटेड होगा तो उसकी थोड़ी सी हाइट हो जाएगी, हाइट हो जाएगी, जो भी ये डिस्टेंस है ए, यहाँ से ए से कुछ हाइट हो जाएगी, और ये कितनी हाइट होगी, ये हाइट हम निकाल सकते हैं ए इंटू डेल्टा, क्योंकि स्मॉल एंगल प्रिज्म है, डेल्टा भी स्मॉल होगा, डेल्टा स्मॉल होगा तो एक दो डिग्री के लिए हम क्या मान सकते हैं, उसको सर्कुलर आर्क से उसकी हाइट को फाइंड कर सकते हैं। तो ये सोर्स S है और यहाँ से एक जस्ट एक लिमिटिंग केस में जो जस्ट इस लाइन के लॉन्ग है बट ऊपर वाले प्रिज्म से पास कर रही है, लाइन यही है बट ऊपर वाले इस टॉप वाले प्रिज्म से पास कर रही है, तो ये इसके बेस की तरफ बेंड होगी, बेस की तरफ बेंड होगी तो ये ऐसे जाएगा, यहाँ से बेस की तरफ बेंड होगी ऐसे। ये एंगल जो है डेल्टा होगा, डेल्टा होगा। तो डायग्राम बहुत क्लटर हो उससे पहले की ये समझ लोगे कि ये जो है S का इमेज बना देगा प्रिज्म नंबर वन, ये हो गया इमेज इसका S1।
तो ये जो रेज आ रही है
सर ये नीचे क्यों डेविएट होगा फिर से बताइए।
टुवर्ड्स बेस बेंडिंग होती है ना, जो भी डेविएशन होता है वो बेस की तरफ बेंड होती है रेज का। तो जस्ट इस ऊपर वाले प्रिज्म के यहाँ से जो रेज है वो नीचे क्यों बेंड होगा, ऐसे ही बेंड होगा ना बेस के, तो ये बेस की तरफ बेंडिंग हो गई डेल्टा।
ये
अब दूसरी रेज अगर हम यहाँ से कंसिडर करते हैं, ये S1, ये S1, यहाँ से ये डेल्टा निकाल लिया, डेल्टा की वैल्यू कितनी है, delta is equal to A into mu minus one. तो इस एस, एस वन की हाइट कितनी हो गई, एस वन की हाइट हो जाएगी ए डेल्टा, ये क्या होगा, ए डेल्टा,
जी सर।
ए डेल्टा हो गई इसकी हाइट। सेम जो है, अगर सेम यहाँ से हम लाइट कंसिडर करते हैं जो इसी लाइन के लॉन्ग है लेकिन जस्ट बॉटम वाले के थ्रू है, जस्ट बॉटम से, तो यहाँ से आएगी तो ये इस दूसरे के बेस की तरफ बेंड होगी, तो हम इसको ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं कि यहाँ से ये दूसरे के थ्रू बेंड हो गई, कितना होगी, बाई प्रिज्म है, दोनों एग्जैक्टली सेम है, तो ये क्या होगा, डेल्टा प्रिज्म मिलेगा। तो ये इमेज बना देगा यहाँ पे एस टू, एस टू, ये हो जाएगा ए डेल्टा, ये एंगल हो गया ए डेल्टा। अब इन दोनों पे जैसे मान लो एस प्रिज्म वन को कंसीडर करो, तो प्रिज्म वन से जो भी रेज जाएँगी, प्रिज्म वन से जो भी रेज हैं, इसको थोड़ा अलग ड्रॉ करता हूं कि प्रिज्म वन से जो भी रेज जाएँगी वो डेविएट होंगी, तो अल्टीमेटली ये दोनों सोर्स से रेज जहां पे पहुंचेंगे इंटरफेरेंस हमें वहीं पे मिलेगा, क्योंकि ये दो सोर्सेज हैं तो इन दोनों सोर्सेज से रेज पहुंच रही हैं और दोनों सोर्स क्या होंगे, वहां पे हमें इंटरफेरेंस पैटर्न मिलेगा। तो मान लो कि एस वन से सोचो तो एस वन से कहाँ तक जा सकती है, ये जो है ये तो पहला यहाँ, यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये यहाँ से गई, ये भी बेंड होगा, ये भी कुछ बेंड, ये यहाँ तक आएगा, फिर यहाँ से जो भी होगा ये भी बेंड होगा, ये यहाँ तक आएगा। ऐसे ऐसे करते करते मान लो एस वन से इस पॉइंट के ऊपर जो है एस वन तक रेस पहुंच रही होंगी, इस पॉइंट के ऊपर जो है वो एस वन का इलाका होगा, इस पॉइंट से नीचे नहीं जा सकती एस वन, क्योंकि मैक्सिमम तो बेस से बेंडिंग होगी। तो एस वन से जो लाइट की लिमिट है वो यहां से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक है टोटल, ऊपर तक। ये एस वन का एरिया है, यहां से ऊपर तक का, ये कंप्लीट जो है वो एस वन का एरिया है। सिमिलरली एस टू से देखेंगे तो इस एक्सट्रीम पॉइंट से नीचे जितना भी है वो एस टू का एरिया है, एस टू का एरिया है। तो इंटरफेरेंस हमें कहां पे मिलेगा, जहां पे दोनों सोर्सेज से लाइट पहुंचे, इंडिविजुअली एक सोर्स से थोड़ी इंटरफेरेंस होगा, तो दोनों सोर्स से लाइट पहुंचेंगी वहीं इंटरफेरेंस मिलेगा। मतलब इसमें भी हम दोनों को रिलेट कर सकते हैं यहाँ से दोनों सोर्स को हम YDSE से रिलेट कर सकते हैं। YDSE से रिलेट करेंगे तो what is the separation between source? 2a delta. What is the separation between source and screen? तो सोर्स एंड स्क्रीन यहाँ से डिस्टेंस गिवन है, A and B गिवन है, A and B, ये A है और यहाँ से ये डिस्टेंस है, ये B है। तो what is the separation between source and D is equal to A plus B. Delta, delta की वैल्यू हो जाएगी A into mu minus one. What is the net separation? Uh, sorry, small d is equal to this, capital D is equal to this, beta is equal to lambda d by d, lambda d by d. Condition for maxima minima. अब यहाँ से दो सोर्सेज हैं तो क्या ट्रांसमिशन में कोई फेज चेंज होगा? नहीं, ट्रांसमिशन में जो है ट्रांसमिटेड रही ये जीरो जीरो रहेगा। यहाँ से अगर जीरो जीरो है तो ये जीरो जीरो ही रहेगा। तो अल्टीमेटली जो रिफ्लेक्शन की वजह से हो रहा था वो काम यहाँ पे होगा नहीं। तो condition for maxima, for maxima वही जो डी साइन थीटा था, d sine theta is equal to n lambda, ये मैक्सिमा की कंडीशन हो जाएगी। D sine theta is equal to, d sine theta is equal to two n minus one lambda by two, ये हो जाएगा मिनिमा की कंडीशन। ठीक है, ये मैक्सिमा मिनिमा कंडीशन। तो ये है फ्रेस्नेल बाई प्रिज्म। बस इसमें भी समझना है कि टोटल स्क्रीन पे नहीं मिलेगा, कि हम रिलेट तो कर रहे हैं लेकिन इस चीज से कंफ्यूज नहीं होना है कि जैसे YDSE में थ्रू आउट मिल रहा है वहां से हमें थ्रू आउट मिलेगा ही मिलेगा, नहीं मिलेगा।
Yes sir.
कितना मिलेगा, कितने नंबर ऑफ फ्रिंज मिलेंगे, तो यहाँ से जो है एल हम काउंट कर लेंगे टोटल, ये जो लेंथ है जहां तक हमें मैक्सिमम मिनिमम मिलेगा ये हो जाएगा एल और नंबर ऑफ फ्रिंज। अब ये कैसे फाइंड करेंगे, ज्योमेट्री गिवन रहेगी, ज्योमेट्री से हमें वो फाइंड करना होगा सिमिलर ट्रायंगल से करके। एंगल वेंगल दिया होगा, ये डी डिस्टेंस दिया होगा तो यहाँ से एल भी निकाल सकते हैं, या ये लार्ज स्मॉल एंगल है तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि L is equal to B delta, जो टोटल एल है, this L is is equal to two B delta, two B delta, number of fringe
Two B delta. Two two B delta divided by beta.
ये हो जाएगा L divided L by beta.
L by beta.
ये Fresnel by prism.
Sir beta कब चेंज होगा सर?
बीटा कब चेंज होगा? आ,
मतलब कौन से केस में?
अगर मीडियम चेंज हो जाए, लैम्डा चेंज हो जाए, ये स्मॉल डी चेंज हो जाए, सेपरेशन बिटवीन सोर्स वगैरह चेंज हो, यहाँ पे डी चेंज हो जाए, अगर स्क्रीन के डिस्टेंस को चेंज करेंगे तो बीटा चेंज होगा, मीडियम चेंज करेंगे, वेवलेंथ चेंज होगी तो चेंज होगा। यही तीन फैक्टर के ऊपर तो डिपेंड कर रहा है बीटा। ये तीनों फैक्टर में से अगर कुछ चेंज होगा, sources between source, distance between source अगर डिक्रीज करेंगे तो बीटा इंक्रीज होगा, distance between source and screen ये इंक्रीज करेंगे तो भी बीटा इंक्रीज होगा। तो अगर ऐसा बीटा से रिलेटेड क्वेश्चन रहता है तो यहाँ से बता देंगे। जैसे एक वाईडीएससी में बताया था कि अगर कंप्लीट सेटअप को हम समर्ज कर देते हैं वाटर में तो बीटा के ऊपर क्या इफेक्ट होगा, तो बीटा श्रिंक करेगा क्योंकि लैम्डा डिक्रीज कर जाएगा।
हम्म, हाँ सर।
हम्म, यस सर।
तो ये था फ्रेस्नेल बाई प्रिज्म और Lloyd mirror, YDSC, modified YDSC, white light, multiple wavelength. हमारा इसका लास्ट पॉइंट है
एस टू और एस वन का एरिया क्या बोले थे, बस बोल देंगे एक बार।
S two, S two, S one number
S two और एस वन का एरिया जो बोले थे आप।
S two and S one. यहाँ से जो टोटल ये है कि मतलब एस वन यहाँ पे है, ये एस वन है, तो इस एस वन से एक्सट्रीम पॉइंट कहाँ तक है, मतलब एस वन से पूरे स्क्रीन पे लाइट नहीं जा रही है। वाईडीएससी से हम कंपेयर कर रहे हैं इसमें कि वाईडीएससी जैसे ही दो सोर्स हैं उनके बीच में सेपरेशन है, स्क्रीन है, बट वाईडीएससी से क्या डिफरेंट है कि लाइट फुल नहीं जा रही है। एस टू से मैक्सिमम कहाँ तक जा सकती है, जितना वो बेंड होगा ऊपर की तरफ, ये एस टू की मैक्सिमम लिमिट है और ये एक्स वन की मैक्सिमम लिमिट है। तो दोनों का जो ओवरलैपिंग रीजन होगा सिर्फ और सिर्फ इंटरफेरेंस उतना ही रीजन में होगा, हर जगह नहीं होगा।
जी सर।
अब नेक्स्ट है हमारा thin film interference. Thin film, thin film interference. अब इसका फॉर्मूला बहुत छोटा सा है और ज़्यादातर क्वेश्चन जो है बोर्ड में तो है नहीं है, नीट और जेईई मेन में उसी से हो जाएगा। बहुत छोटा सा पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला है, बट इसके मॉडिफिकेशन हो सकते हैं जो JEE ADVANCE के लिए है, तो इसलिए थोड़ा सा हम लोग उस फॉर्मूले के डेरिवेशन पे जाएंगे कि कैसे एक्चुअल में हम उसको काउंट कर रहे हैं। तो <clears throat> थिन फिल्म इंटरफेरेंस का सबसे प्रैक्टिकल ऑब्जर्वेशन है कि जैसे मान लो कि कहीं पे बारिश में पेट्रोल गिरा हुआ है, तो अगर हम देखते हैं उसमें तो हमें कलरफुल दिखाई देता है, ठीक है, कलरफुल पैटर्न दिखाई देता है।
आ, या फिर मान लो कोई मटेरियल है, कोई मेटल है, कोई ऑब्जेक्ट है, उसके ऊपर कोटिंग है, कोई कोटिंग की हुई है और वो एकदम मान लो ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है, ठीक है, जैसे कोई एकदम बिल्कुल नई कार है या कुछ भी है ऐसा जिसपे कोटिंग है, थिन कोटिंग है, थिन फिल्म है और वो बिल्कुल शाइन कर रहा है, ऐसा मान लो हम उसको चेंज कर रहे हैं, होलोग्राम टाइप की बात नहीं हो रही है, ठीक है, होलोग्राम होलोग्राम नहीं, यहाँ पे ये हो रही कोटिंग कहीं पे भी हो अगर थिन फिल्म। जैसे एक सबसे कॉमन सी चीज है कि हमें पेट्रोल अगर कहीं पे गिर जाता है रेनी टाइम में, ग्राउंड पे तो नहीं, ग्राउंड पे भी दिखता है डस्ट वस्ट अगर ना हो तो, मान लो बारिश का दिन है उसमें पेट्रोल गिरा हुआ है, उसमें अगर हम देखते हैं तो अगर हम अपने एंगल को चेंज करते हैं तो ब्लू रेड येलो टाइप का, ऑरेंज टाइप का ऐसा दिखाई देता है, हाँ रेनबो टाइप का दिखाई देता है।
हाँ सर, रेनबो टाइप का दिख।
तो वो हमें वही कलर दिखाई देता है जिस कलर के लिए हमारे रेटिना पे मैक्सिमा बनता है। हमें जो है कलर वही दिखाई देता है जिसके लिए मैक्सिमा का फॉर्मेशन है। जैसे मान लो तुमसे कोई क्वेश्चन देता है कि भाई ये वेवलेंथ, दो तीन वेवलेंथ है और पूछा जाएगा कि भाई इस पॉइंट पे what is the condition for any wavelength is missing, any wavelength is missing. Missing का मतलब क्या है कि उसका क्या फॉर्म हो रहा है, minima, Destructive interference form हो रहा है।
minima.
तो मिसिंग वर्ड का मतलब और कुछ नहीं सोचने लगा, मिसिंग मतलब कहाँ चला गया। मिसिंग का मतलब यह है कि कहीं पे भी अगर दिया हुआ है कि any particular wavelength is missing, इसका मतलब क्या है कि उस वेवलेंथ का हमें मिनिमा फॉर्म हो रहा है, हमें वही वेवलेंथ दिखाई देगी जिसका मैक्सिमा फॉर्म होगा। तो थिन फिल्म इंटरफेरेंस का थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन है। तो जैसे मान लो हमें इस तरीके से कुछ चाहिए कि भाई कोई ऑब्जेक्ट है, कोई कोटिंग है, तो चाहिए कि हम किसी ऑब्जेक्ट को कोट करें वो ब्लू कलर का दिखाई दे, तो मतलब हम चाहिए कि हम उस तरीके से उसका थिकनेस और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेलेक्ट करें सो that कि ब्लू कलर के लिए मैक्सिमा बन जाए, कि बाहर से लाइट इंसिडेंट हो, इंसिडेंट होके जब वहां से हमारे पास पहुंचे तो सिर्फ ब्लू कलर का मैक्सिमा बने, बाकी सबका मिनिमा बन जाए, तो हमें वो बिल्कुल ब्लू कलर का दिखाई देगा। तो हम वो थिकनेस और कोटिंग को चेंज करके उसका कलर चेंज कर सकते हैं। तो रेड कलर का दिखाई देना है, ऑरेंज कलर का दिखाई देना है, जो भी कलर का उसको साइन करना है उसके अकॉर्डिंग वो थिन फिल्म इंटरफेरेंस का एप्लीकेशन है। तो थिन फिल्म इंटरफेरेंस में कोई भी मटेरियल है
ग्लास में करते हैं वो भी है जो यूवी कोटिंग।
ग्लास में, हाँ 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 हाँ, जो ग्लास वगैरह के ऊपर जो कोटिंग होती है, कोई भी जो कोटिंग है, थिन कोटिंग जो होती है वो उससे जो है लाइट किसी पर्टिकुलर वेवलेंथ, किसी पर्टिकुलर कलर का हमें दिखाई देना है। अभी हम सॉल्व करेंगे कि कोई पर्टिकुलर कलर मुझे विजिबल हो या मिसिंग हो, तो उसके लिए मैक्सिमा फॉर्म होना चाहिए जो विजिबल हो, और जो मिसिंग होना चाहिए उसके लिए मिनिमा फॉर्म होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ये तो है इसका ऑब्जर्वेशन वाला पार्ट। बाकी हम देखते हैं कि कैसे इसमें इंटरफेरेंस हम ऑब्जर्व करेंगे, इंटेंसिटी कैसे अफेक्ट होगी। तो ये है, थिन फिल्म, थिकनेस है टी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू। यहाँ पे एयर है, एयर, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू, और यहाँ पे भी अभी मान लेते हैं एयर है। दोनों साइड मीडियम चेंज हो सकता है, दोनों साइड क्या है, मीडियम। तो ये एक, ये एक थिन फिल्म है, thin film thickness T given है, दोनों साइड एयर है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है। अब इसमें इंटरफेरेंस कौन से में होगा कि यहाँ से ये हमारा थिन फिल्म है, थिन फिल्म में यहाँ से लाइट इंसिडेंट हो रही है, किसी एंगल पे इंसिडेंट हो रही है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, आई पे है, आई पे एंगल ऑफ इंसिडेंट है, तो एक तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर चली गई ऐसे, दूसरा है कि यहाँ से ट्रांसमिट होगी, यहाँ मान लिया एयर है, ये म्यू है और ये भी एयर है, इधर भी, इधर इधर मीडियम चेंज हो सकते हैं। तो यहाँ से ये रिफ्रैक्ट हुई, ये रिफ्रैक्ट होगी, रिफ्रैक्ट होगी तो पैरेलल फेसेस हैं, पैरेलल फेसेस से अगर इमर्ज करती है तो सेम ही एंगल पे इमर्ज होगी, सेम एंगल पे, ये आई पे होगी, और कुछ पोर्शन जो है रिफ्लेक्ट भी हो सकती है, क्योंकि रिफ्लेक्शन के लिए तो कोई क्रिटिकल एंगल वेंगल की कंडीशन नहीं है ना, वो तो सिर्फ टोटल, टोटल के लिए है।
Yes sir. No sir.
तो यहाँ से ये आर है और ये ऐसे यहाँ जा सकती है, ये आर है। अब यहाँ पे फिर से रिफ्लेक्शन हो सकता है, यहाँ से फिर से रिफ्लेक्शन हो सकता है, फिर से जो है ट्रांसमिशन हो सकता है, फिर से कुछ हो सकता है, तो मल्टीपल रिफ्लेक्शन होते जाएँगे। जैसे मान लिया कि 50% रिफ्लेक्ट हो रहा है, ऐसा दिया हुआ रहेगा, दिया हुआ है कि मान लिया कि 50% रिफ्लेक्शन है, सिंप्लिसिटी के लिए 50% रिफ्लेक्शन है हर पॉइंट पे। तो अगर 50% रिफ्लेक्शन है, मान लो इसकी इंटेंसिटी आई नॉट है, तो इसकी इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी, आई नॉट बाई टू, और ट्रांसमिटेड की कितनी हो जाएगी, वो भी आई नॉट बाई टू। फिर से यहाँ रिफ्लेक्ट हुआ, फिर से 50%, 50% ये हो जाएगा आई नॉट बाई फोर,
I naught by four.
I naught by four.
और ये हो जाएगा आई not I naught by four. फिर से यहाँ पे रिफ्लेक्शन हुआ, तो यहाँ से रिफ्लेक्शन हो गया आई नॉट बाई एट, और ये क्या हो जाएगा, ये भी हो जाएगा आई नॉट बाई एट।
Yes sir.
इसके बाद फिर कंसिक्यूटिव ऐसे चलता जाएगा। मतलब जो बार बार मान लो फिर से दोबारा यहाँ पे कोई निकल रही है, उसकी इंटेंसिटी और क्या हो जाएगी, और कम हो जाएगी। फिर उसके बाद जो निकल रही है वो और क्या होगा, और कम होता जाएगा।
I naught by sixteen.
तो अब ये बहुत सारी रेज निकल रही हैं, हम कंसीडर करेंगे किसको, जो ये बाहर जा रही हैं, ये हमारी ये दोनों हैं और ये दोनों फिर ये ह्यूमन आई है मान लो, या कोई लेंस है, तो ये लेंस क्या करेगा, इन पैरेलल रेज को कन्वर्ज कर देगा। अब कन्वर्ज करेगा तो इस पॉइंट पे अगर मैक्सिमा की कंडीशन सेटिस्फाई होगी तो मैक्सिमा बनेगा, मिनिमा की कंडीशन होगी तो मिनिमा बन जाएगा। ठीक है, ये आगे गई, ह्यूमन कोई देख ही रहा है तो पैरेलल रेज आ रही हैं, वो कन्वर्ज करेंगे रेटिना पे, मैक्सिमा मिनिमा बनेगा। अब जो भी मैक्सिमा मिनिमा बनेगा इन्हीं दोनों के सुपरपोजिशन से हो रहा है, तो सोचो कि I one क्या होगा, I one is equal to I naught by two, और आई टू क्या होगा, I two is equal to I naught by eight. तो कोई पूछेगा कि what, what is the maximum and minimum intensity, तो भाई उसके लिए तो फॉर्मूला है हमारे पास, अब कुछ सोचना नहीं है कि कुछ अलग सा है इसके लिए क्या। अरे दो इंटेंसिटी अगर सुपर इम्पोज होंगी तो
I one plus
Root I one plus root I two
हाँ, बस और
Root I one plus root I two का whole square.
whole square.
Root I one plus root I two का होल स्क्वायर, ये कर देना हमेशा। तो अब सोचो, कहोगे कि दिमाग में ये आएगा कि अच्छा इसके बाद वाला कंसीडर क्यों नहीं करते हैं।
Yes sir.
इसके बाद वाला कंसिडरेशन बहुत ही लॉजिकल है कि इसके बाद तो इंटेंसिटी और कम हो जाएगी, तो मैक्सिमा की इंटेंसिटी और कम मिलेगी। इसके बाद वाले कंसिडर किए जाएँगे तो और ही डिम मिलेंगे वो। तो इसके बाद वाले रिफ्लेक्शंस वाले जनरली कंसीडर नहीं किए जाते हैं। कौन सा लिया गया, फर्स्ट रिफ्लेक्शन और उसके बाद नेक्स्ट जो आ रही है रे, फर्स्ट रिफ्लेक्शन और ये ट्रांसमिशन से, ये दोनों कंसीडर किए गए हैं इंटरफेरेंस के लिए। इसके अलावा अगर कुछ दि-, दिया होना चाहिए, कुछ और चाहिए किसी को, ऐसे तो चाहिए होता नहीं है, लेकिन मान लो कॉम्प्रिहेंशन टाइप या किसी क्वेश्चन में ऐसा होगा तो स्पेसिफाई किया होगा कि इस वेव और इस वेव में इंटरफेरेंस कंसीडर करो। जनरली थिन फिल्म इंटरफेरेंस हम किसमें देखते हैं कि एक डायरेक्ट रिफ्लेक्शन और एक लोअर वाले सरफेस से रिफ्लेक्शन, एक यहाँ से रिफ्लेक्शन हो रहा है और दूसरा यहाँ से रिफ्लेक्शन हो रहा है, ये दोनों से रिफ्लेक्ट होकर पहुँच रही है। तो अब यहाँ पे मैक्सिमा या मिनिमा का फॉर्मेशन होगा, दैट विल डिपेंड ऑन इस पे कि यहाँ से परपेंडिकुलर मैंने ड्रॉप कर दिया, जिसको यहाँ पे ये डी बोला हुआ है, यहाँ पे डी ड्रॉ कर दिया, तो इस पॉइंट के बियॉन्ड तो सेम है, इस पॉइंट के बियॉन्ड पाथ सेम है, इससे पहले ही टेंशन है।
Ji sir.
इससे पहले एक तो ये लेंथ ये एयर में चल रहा है और ये क्या है, ये म्यू में चल रहा है, मतलब ऑप्टिकल पाथ फाइंड करना पड़ेगा।
Ji sir.
क्या फाइंड करना पड़ेगा, ऑप्टिकल पाथ इसका फाइंड करना पड़ेगा कि इसके करस्पॉन्डिंग ऑप्टिकल पाथ थिकनेस अगर इसकी टी है थिकनेस टी है, तो हम ये आ, ये लेंथ फाइंड करेंगे।
तो म्यू टी।
म्यूट म्यूटी नहीं, हम म्यूटी तो थिन अगर लेते तब, अभी हम एक्यूरेट अगर कैलकुलेट करेंगे तो, तो ये क्या हो जाएगा, टी बाई कॉस आर।
अच्छा।
मतलब कहने का मतलब है कि इस लेंथ का ऑप्टिकल पाथ माइनस ये लेंथ, वही होगा हमारा पाथ डिफरेंस।
जी सर।
और दूसरा रिफ्लेक्शन को भी कंसीडर करना पड़ेगा। एक तो मीडियम चेंज का इफेक्ट है, दूसरा रिफ्लेक्शन भी।
सर इसमें सोर्स कौन?
सोर्स, सोर्स यहाँ से,
हाँ सर, तो और लैम्बडा बाय टू का जो आता है
हम्म, तो यहाँ से
सर, पाई का जो वेरिएशन आता है वो भी कंसिडर करेंगे।
पाई का जो वेरिएशन, तो पहले, पहले हम ज्योमेट्रिकल वाला कंसीडर कर लेंगे, ज्योमेट्रिकल फाइंड कर लेते हैं। ज्योमेट्रिकल फाइंड करने के बाद फिर आ, कैलकुलेट करेंगे जो रिफ्लेक्शन वाला कंसीडर करेंगे। तो ज्योमेट्रिकल फाइंड कर लेते हैं टोटल। अब इस ट्रायंगल में थोड़ा सा देखना होगा, ट्रायंगल कौन सा है भाई, ट्रायंगल मेरा है, ये ए है, ये बी है और ये सी है। यहाँ से ये परपेंडिकुलर ड्रॉप किया गया, परपेंडिकुलर ड्रॉप किया गया है तो ये लेंथ हो गई, ये तो एयर में ही है। जो पाथ डिफरेंस होगा delta x, delta x is equal to this A B C,
A D into one.
हाँ, mu times of A B C minus one into A D.
A B C. Ji sir.
ये ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस है। ये लेंथ क्या हो गया, A B C, A B C और ये आर है, तो A B is equal to T by cos R. ये अगर ये मान लो टी है तो टी इक्वल टू क्या लिखा जा सकता है, A B cos R.
sir Mu A B लेंगे ना, म्यू ए बी सी लिए आप।
हाँ, mu A B C total length, वो भी तो म्यू में ही है। अरे इसको लिख सकता हूँ ऐसे, mu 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 A B plus mu B C minus one into A D, ठीक है।
BC को भी मिला के लिख दिया है।
सर सर बी सी भी अ, वहाँ पे है, मतलब स्लैब के अंदर।
हाँ ये दोनों जा रहा है ना, ये दोनों, हाँ यहाँ से ये भी है ना रिफ्लेक्ट।
म्यू के अंदर।
अरे ये वेव कैसे जा रही है, ये तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होके आई है ना, तो इस पॉइंट के बियॉन्ड तो रास्ते सेम है।
हाँ सर, हाँ।
ये इतना चल के आया इस पॉइंट पे और ये यहाँ आया, यहाँ रिफ्लेक्ट हुआ और फिर फाइनली बाहर आया। तो
नहीं सर, मैं जी को सी सोच लिया था, वही बस।
जी किधर है? अच्छा जी ये है भाई, इधर नहीं, ये है सी, इधर है सी, ये।
हाँ सर, सर।
तो इसमें देखो ए बी, ए बी और बी सी तो दोनों सेम है, तो ए बी को हम लिख सकते हैं कि A B is equal to, A B is equal to T by cos R, A B is equal to T A B cos R,
ji sir.
Yes sir.
A B cos R is equal to T, ये, ये है टी, ये ट्रायंगल देख लो, और ए बी बी सी दोनों सेम है, तो ये two mu T cos R हो जाएगा। अब उसके बाद है हमारा ये, अम, स्नेल्स लॉ भी एक अप्लाई हो सकता है इस पॉइंट पे। स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, one into sine I, one into sine I is equal to mu into sine R, mu into sine R, ऐसा ये दो इक्वेशन लिखे जा सकते हैं। तो इसको पुट कर देंगे, अ, one into sine I is equal to mu into sine R, mu into sine R, sine R, mu sine R, ये हो गया। तो ठीक है भाई, अब, अब टेंशन में मत आना ज़्यादा, ठीक है। सिद्धिप्रिया ठीक है तबीयत, ये म्यू टू अभी तक ठीक है, तो ये टू म्यू और ये क्या हो जाएगा T by cos R, T by cos R minus A D, A D तो ठीक है, ए डी को भी कुछ लिख सकते हैं, ए डी को लिख सकते हैं क्या, ए डी को लिखा जा सकता है, ये आई है, ए डी आई है, तो क्या हो गया, ये भी आई हो जाएगा, 90 माइनस आई, ये परपेंडिकुलर तो आई, तो A C cos sine A D is equal to, ये जो है A D is equal to A C sine I, बस दो लाइन का टेंशन और है, A D is equal to A C sine I.
अभी तक।
A C मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि I R को रिलेट कर पाऊंगा, ऊपर भी कॉमन है और नीचे भी कॉमन है, समझ रहे हो। ये जो है ए सी को इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि ये नीचे वाले ट्रायंगल से भी हम मैं रिलेट कर सकता हूं और ऊपर वाले से भी रिलेटेड है, तो ए डी और ए बी दोनों से रिलेट कर सकते हैं, इसलिए उसको,
कॉमन है हाँ सर।
जी सर।
ठीक है, इसलिए इसको सोच रहे हैं। तो ये आई और ये आई है, तो इसकी वैल्यू क्या आई, A C cos I sine I, A C sine I हो गई ए डी। चलो कुछ तो हुआ, तो ये तो होगा टू म्यू टी ऐसा लिख लिया, और A D is equal to A C sine I, ठीक है।
हाँ सर।
अच्छा, अब ए सी को भी लिख सकते हैं हम टी, टी के टर्म्स में, ए सी को ए सी को लिखा जा सकता है टी के टर्म्स में, क्या बी सी कॉस आर जो भी है, A B cos R, A B sine R, तो ए सी लास्ट पॉइंट है ये, उसके बाद सिंप्लीफिकेशन है, A C is equal to two A B sine R,
यस।
टेंशन में ये ए सी जो है ये तो सिमिलर ट्रायंगल है ना दोनों, तो ये दोनों A C is equal to two cos R sine R, two A B sine R, two A B sine R,
तो समझ आ गया।
ji sir.
तो ये हो जाएगा two mu T by cos R minus two A B sine R, two A B sine R into sine I. अच्छा, तो साइन आई को क्या लिख लेंगे, म्यू साइन आर
Sir A
हो गया है, बाकी से अब हो गया, सिंप्लीफिकेशन ही करना है। इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ। Two mu T sine I को क्या लिख लेंगे, साइन आई को साइन आर, साइन आई को साइन आर, तो म्यू साइन आर, तो, तो ये हो जाएगा डेल्टा एक्स, यहाँ लिख लेता हूँ अभी यहाँ से, delta x is equal to two mu T by cos R minus two, और ए बी की वैल्यू को फिर से लिख लेंगे T by cos R into sine R भी है, और यहाँ पे साइन आई को क्या लिख लेंगे, mu sine R, mu sine R.
sine R.
Two mu T cos R common, two mu T by cos R common, two mu T by cos R common, ये हो जाएगा one minus sine square R, one minus sine square R क्या हो जाएगा, cos square R, cos square R से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या आ जाएगा two mu T by cos R into cos square R, ये कैंसिल आउट होगा। डेल्टा एक्स जो ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस होगा two mu T cos R, two mu T cos R, two mu T cos R, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
अब इसमें हमें जो है ये तो जब सब एंगल वेंगल दिया हुआ है, हमारे लिए क्या होता है फॉर नॉर्मल इंसिडेंस, जनरली कुछ मेंशन नहीं है तो हम उसको नॉर्मल इंसिडेंस लेंगे। For normal incidence, normal incidence के लिए I is equal to zero, approximately zero, so R equal to zero, तो डेल्टा एक्स जो है वो हो गया क्या, टू म्यू टी, और ये टू म्यू टी ही होना चाहिए।
Two mu T.
कह रहे टी गया टी ऊपर आया, तो टू
Sir फिर से उसके ऊपर आया। हाँ।
जी सर।
टी नीचे गया टी ऊपर आया, तो वो तो टू म्यू टी होना।